नमस्कार मैं भारती जहो और आप देख रहे हैं Fact India Sports और अफगानिस्तान मुकाबले में दोनों टीमों के खिलाडियों के बीच तीखी भहस होती नजर आई सलामी बल्लेबास डेविट वार्नर इस दोरान राशित खान के साथ कुछ बात करते नजर भी आए खिलाडियों की या वीडियो सोचल मीडिया पर काफी वारल हो रही है मॉंबाई के वानखेरी स्टेडियम में आउस्ट्रियलिया और अफगानिस्तान मुकाबले के बीच पांच जबे ओवर्ड के दोरान या नोग छोख हुई इस समय मिशल मार्स और डैविड वार्नर क्रीस पर बल्लेबाजी कर रहे थे ओवर्ड के दुरान पहले अजमतुला उम्राईज और मिशल मार्स के 20 शब्दों के आदान प्रदान हुआ दोनों एक दूसरे के कुछ कहते नजर आए इसके बाद राशित और वार्नर एक दूसरे के से लगभख भिरने की सिथी में आ गये थे नॉन स्ट्राइक छोड की और आ रहे वार्नर और राशित ने एक दूसरे को देखा जिसके बाद राशित वार्नर से कुछ कहने लगे वहें इसके बाद Warner ने काफी देर तक राशित को गुस्से में कुछ कहा दोनों खिलाडियों के बीच काफी देर तक कहा सुनी होती नजर आई Warner और राशित 2017 से 2021 तक इंडिन प्रीमेर लीग IPL में Sunrises हैदराबाद के लिए एक साथ भी खेल चुके है जाहिर सी बात है कि आउस्टेलिया का अफगानिस्तान ने इस मैच उमीद से बहत प्रदशन मुद तोर जवाब भी दिया है राशित खान ने इस मुकाबले में अपने साथ ओवरों के स्पेल में तीस रन देकर दो विकेट चटका लिये थे वहीं आउस्टेलियाई टीम अफगानिस्तान के गेंबाजों के सामने पूरी तरह से लड़कराती नज़र आई अफगानिस्तान के 292 रनों के लक्ष का पीछा करने उतरी आउस्टेलियाई विकेट पतन के रोकने में असफल रही इस बीच अफगानि गेंबाज ने डेविड वार्नर को मातर 18 रनों पर ही कमाल का बोल्ट कर पवेलियन भेजा साथ ही उन्होंने अपनी अगली ही गेंट पर जॉश इंग्लिश को शूने पर आउट कर दिया कल की मैच की बात करें तो आउस्टेलिया ने अफगानिस्तान को 3 विकेट से हरा दिया इस जीत के साथ ही कंगारू टीन सिल फानल में पहुच गई है अउस्टेलिया सिल फानल में पहुच वाली 3 टीम बन चुकी है अब चौथ हे स्थान के लिए न्यूजिलेंड और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच मुकाबला होगी इस मैच में अफगानिस्तान ने पहले बल्लबाजी करते वे 291 रन बनाए इसके जवाब में आस्ट्रेलिया इने 7 विकेट पर 293 रन बना लिये और मैच जीत लिया अफगानिस्तान के लिए सबसे अदा नाबाद 129 रन इब्राहिम जादरन ने बनाए राशित खान ने 35 रन की नाबाद पारी खेली आस्ट्रेलिया के जोस हैजल वोड ने दो विकेट लिये मिजल स्टार्ग, ग्लैन मैक्सवेल और एडम जंपा को एक-एक विकेट मिला वहीं आस्ट्रेलिया के लिए अकेले ग्लैन मैक्सवेल ने नाबाद 201 रन बना दिये मिजल मार्श ने 24 रन की पारी खेली अफगानिस्तान के लिए नवी नुल हक अजम तुल्ला, उम्जाई और राशित खान ने दो दो विकेट लिये और उस्ट्रेलिया ने 91 रन पर अपने साथ विकेट गवा दिये थे इसके बाद मैक्सवेल ने पैट कमीन्स के साथ 202 रनों की नाबाद साज़िदारी कर अपने टीम को जीत दिला दी यह इस वर्ल्ड कप का पहला दोरा शतक था और फिर स्पोर्ट्स जूरी अपडेट के लिए देखते ही तक इंडिया स्पोर्ट्स